तो आज हम देखेंगे क्लास 8 की सब्जेक्ट गनीत की कॉन्वी जीनिस क्वीज का कंप्ली सॉलिशन तो चली शूरू करते हैं फर्स कुशिन यहां गिवन है माइनस xy स्कॉइड कॉमा 3x स्कॉइड y q कॉमा माइनस 12 x q y स्कॉइड कॉमा माइनस 11 x स्कॉइड y q कॉमा 8 xy में समान पद कौन से हैं तो यहां हमें समान पद कौन से है वो बताना है, तो यहां समान पद हो जाएगा, option third, 3X square Y cube और minus 11X square Y cube, यह समान पद हो जाएगे, जब हम इसे solve करेंगे, तो यहां समान पद कौन से निकलेंगे, 3X square Y cube और minus 11X square Y cube. next question है minus 3xy square plus 8xy minus 13x plus 7y में x का गुनांग क्या है तो यहाँ जब इसे solve करेंगे तो x का गुनांग निकलेगा minus 13 next question है 8ab square और minus 16a square b के उभेनिश गुनक को ग्याद कीजिए तो यहाँ उभेनिश गुनक कौन होगा 8ab दोरों में जो common है वो क्या है 8ab ठीक है तो यहाँ option first जो है वो correct हो जाएगा next question है निम्न मैसी कौन एक द्वी पदी है तो यहाँ द्वी पदी समीकरन बताना है तो वो कौन सा है option third minus k plus 5l next है निम्न मैसी कौन एक पदी है तो यहाँ एक पदी कौन दिख रहा है हमें option second minus ab next question है 8y square, minus 2y square और 13y square के योग को ग्याद कीजिए तो जब हम इसे solve करेंगे तो यहाँ योग होगा 19y square तो यहाँ option fourth correct हो जाएगा 19y square next question है 5x square plus 13y को 8x square minus 7y से घटाईए तो यहाँ दोनों ही समीकरन को हमें घटा कर बताना है तो हम जब इसे घटाएंगे 5x square plus 13y मैं से 8x square minus 7y को जब हम घटाएंगे तो यहाँ answer correct हो जाएगा 3x square minus 25 क्योंकि यहाँ जो घटाने पर है वो हो जाएगा minus 8x square यहाँ 7y जो minus का दे रखा है वो minus से minus हो जाएगा plus तो यहाँ 7y को जोड देंगे 13y से तो क्या हो जाएगा 20y और यहाँ 5x square और 8x square तो minus 8x square में से 5x square घटाएंगे तो 3x square बच जाएगा तो यहाँ option third correct हो जाएगा next question है 4y और 3y square के गुननफल को ज्याद कीजिए तो यहाँ गुननफल को करेंगे तो यहाँ क्या होगा 12y cube क्योंकि यहाँ जब 4 को 3 से into करेंगे multiply करेंगे तो 12 आजाएगा और y को y square से multiply करेंगे तो y cube हो जाएगा तो यहाँ option first जो है वो correct हो जाएगा next question है 3x और 5x माइनस 3y के गुननफल को ज्याद कीजिए तो यहाँ कोस्टरक में दे रखा है 5x माइनस 3y और एक पद दे रखा है 3x जब हम इसे multiply करेंगे तो 3x गुना 5x क्या हो जाएगा 15x square हो जाएगा और 3x गुना माइनस 3y हो जाएगा 9xy तो यहाँ 15x square माइनस 9xy हो ज तो यह था class 8 की subject गनीत की convergence quiz का complete solution हम इसी तरह से अनने important videos देखते रहेंगे classes से related तो जुड़े रहें स्कूल राज थोरी चैनल की साथ वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद